ये जो उपाय मैं आपको बताने जा रही हूँ, आज से पहले कभी भी मैंने अपने चैनल पर नहीं बताया है, पहली बार बता रही हूँ। बहुत ही विशेष उपाय है, इसलिए कान खोलकर ध्यान से सुनिएगा। सच में अगर आप अपने कष्टों को जीवन से दूर करना चाहते हैं तभी इन उपायों को कीजिएगा। गुरुजी ने ये उपाय बताया है, इससे पहली बार मैं बताने जा रही हूँ। पूरे यूट्यूब पर आपको ये उपाय नहीं मिलेगा। जीवन में चल रही चारों तरफ की कोई भी कैसी भी परेशानियां क्यों ना हो, सिर्फ और सिर्फ इस एक उपाय से करके आप अपने जीवन के हर कष्ट से मुक्ति पा सकते हैं, उनसे बाहर निकल सकते हैं। कोई भी रास्ता अगर आपको दिखाई नहीं दे रहा है, व्यापार, फैक्ट्री, नौकर, दुकान या कोई भी काम नहीं चल रहा है, चारों तरफ से नुकसान ही नुकसान हो रहा है, आपको बस ये एक उपाय करना है, एक दिन करना है और उसके बाद दोबारा करने की आपको आवश्यकता भी नहीं पड़ेगी। गुरुजी के अनुसार आपने अपने जीवन में कितने ही चमत्कार क्यों ना देख लिए हों, लेकिन इस उपाय को करने के बाद जो चमत्कार आपके जीवन में होगा आप सोच भी नहीं सकते। आपका पूरा जीवन बदल कर रख देगा, पूरा जीवन चेंज हो जाएगा। हर कोई आपसे पूछेगा कि आपकी तरक्की का राज क्या है। तो चलिए जानते हैं कि कौन सा है वो विशेष उपाय। लेकिन उससे पहले एक निवेदन, एक रिक्वेस्ट, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब और पास वाला बेल आइकन प्रेस करने के बाद कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी अवश्य लिख दीजिए। इससे माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आपके और आपके पूरे परिवार पर बना रहेगा। वीडियो को लाइक करना भी बिल्कुल मत भूलिए। अब जो मैं बोल रही हूँ उसे ध्यान से सुनिए। देखिए, हम लोग आ, खाना अपने घर पर रोज बनाते हैं, लेकिन अक्सर थोड़ा सा खाना ज्यादा बन ही जाता है, कुछ ना कुछ बच ही जाता है। सब्जी, ग्रेवी अक्सर खत्म हो जाती है, लेकिन रोटी जरूर बच जाती है और इस बची हुई रोटी को अगले दिन परिवार के सदस्य खाने में भी कतराते हैं। तो आपको क्या करना है, इसी का जबरदस्त उपाय आपके लिए लेकर आई हूँ। अगर आपके घर में भी ऐसा होता है तो ये जानकारी बिल्कुल आपको हिला कर रख देने वाली है। अगर आप भी ऐसी रोटी रखते हैं या खाते हैं तो आपको मालामाल होने से कोई रोक नहीं सकता है। इसी के साथ मैं आपको कुछ ऐसी गलतियां भी बताऊंगी जो आ, हर घर में महिलाएं करती ही करती हैं, और अगर आप भी करते हैं तो तुरंत ही इसे बंद कर दीजिए, वरना पूरा आपका परिवार नष्ट हो जाएगा। जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, रसोई घर में ये गलती कभी ना कभी हर कोई व्यक्ति करता है और यकीन मानिए शास्त्रों के अनुसार जो भी व्यक्ति इन गलतियों को करता है उसकी आकस्मिक रूप से मृत्यु जरूर हो जाती है। उसे गरीब होने से कोई रोक नहीं पाता है, गरीबी का उसे सामना करना पड़ता है, पूरे परिवार को इसका खामियाजा भुगतना ही पड़ता है। शास्त्रों में स्पष्ट रूप से बताया गया है कि जिस घर में मां अन्नपूर्णा का वास होता है उस घर में हमेशा सुख समृद्धि का वास होता है, देवी देवताओं का वहां पर निवास होता है और ऐसे घर में हमेशा भंडार भरे रहते हैं, अन्न धन के, धन दौलत हमेशा भरी रहती है। और जिस भी व्यक्ति के रसोई घर में ये गलतियां होती है, यदि ऐसा कोई व्यक्ति है तो आपने देखा होगा हमेशा उसके जीवन में कष्ट भरे रहते हैं।
आप जाने अनजाने ही इन गलतियों को कर देते हैं। कोई आपको बताता भी है तो आप उसे नजरअंदाज कर देते हैं, लेकिन मेरी इस बात को आप गांठ बांध लीजिए कि जो भी व्यक्ति जीवन में सफलता प्राप्त करना चाहता है उसे सबसे ज्यादा जरूरी है कि वो स्वास्थ्य उसका ठीक हो और उसका शरीर यदि स्वस्थ होता है तो वो सदैव प्रसन्नचित्त रहता है और अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकता है। ऐसे में शास्त्रों के अनुसार यदि आपका रसोई घर अच्छा है, उसमें गलतियां नहीं होती है, तो माँ अन्नपूर्णा के आशीर्वाद से निश्चित रूप से आप मालामाल हो जाते हैं, करोड़पति हो जाते हैं। तो चलिए जानते हैं कि कौन सी है वो गलतियां, उसके बाद मैं आपको वो खास उपाय बताऊंगी। लेकिन पहले आपसे रिक्वेस्ट, वीडियो को लाइक करके तुरंत चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा देखने के बाद शेयर जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में अगर अभी तक आपने जय मां लक्ष्मी नहीं लिखा है तो तुरंत लिख दीजिए। तो सबसे पहली गलती जो कि अक्सर महिलाएं कर देती हैं, अपने बालों को खुला रखकर खाना बनाना, हाथों को ना धोना, बिना स्नान किए या फिर बिना हाथ पैर को धोए ही खाना बनाना शुरू कर देती हैं, तो ऐसा खाना बिल्कुल ही पवित्र नहीं होता है, दूषित, आ, वो भोजन होता है। इस तरह का खाना खाने वाला व्यक्ति या परिवार हमेशा बीमारियों से ही घिरा रहता है और ऐसे घर परिवार से माँ अन्नपूर्णा भी हमेशा नाराज ही बनी रहती है। ऐसे घरों में दरिद्रता का वास हो जाता है और ऐसे घर में रहने वाले व्यक्ति चाहे कितनी भी मेहनत क्यों न कर लें, उनको कामयाबी हासिल नहीं हो पाती है, क्योंकि राहु और केतु का बुरा प्रभाव उनके और उनके पूरे परिवार के ऊपर बना रहता है। ऐसी गलती कभी भी हमें नहीं करनी चाहिए। सदैव स्वच्छ हाथों से ही खाना बनाना चाहिए। ऐसा करना माता अन्नपूर्णा को अति प्रसन्न करता है। दूसरी गलती है, जहां पर भी महिलाएं भोजन बनाती हैं उस स्थान को हमेशा स्वच्छ और साफ रखना चाहिए। ऐसे में राहु और केतु का बुरा प्रभाव पड़ता है और ऐसे घरों में जो कमाने वाले व्यक्ति होते हैं उनके ऊपर बुरा असर पड़ता है। पूरे परिवार में धीरे-धीरे निर्धनता का शिकार बनते चले जाते हैं। इसलिए रसोई घर को हमेशा साफ सुथरा रखना चाहिए और समय-समय पर थोड़ा-थोड़ा गंगा जल का छिड़काव भी वहां पर जरूर करना चाहिए। ऐसा करने से मां अन्नपूर्णा आकर्षित होती है और आपके हर कार्य में कामयाबी आपको हासिल करवाती है। साथ ही साथ उस परिवार में हमेशा सदस्य तरक्की करते हैं, कामयाबी को प्राप्त करते हैं। अगली जो गलती ज्यादातर महिलाएं करती हैं, रसोई घर में कभी भी धारदार जो चीजें होती है वो एक या दो से ज्यादा कभी भी नहीं रखनी चाहिए। ये दरिद्रता को अपनी ओर आकर्षित करने का काम करती है और इससे घर में नकारात्मकता भी आकर्षित होती है, जिसकी वजह से काफी बुरा प्रभाव आपके और आपके पूरे परिवार तथा बच्चों के ऊपर पड़ता है। अगली गलती है, कभी भी रसोई घर के सामने जूते, चप्पल, झाड़ू, पोछा नहीं रखना चाहिए। इसी के साथ रसोई घर के सामने कभी भी बाथरूम भी नहीं होना चाहिए। ऐसा करने से भी माता अन्नपूर्णा हमेशा नाराज बनी रहती है। इससे आप पाप के भागीदार भी बनते हैं। अगली जो गलती अधिकतर महिलाएं करती हैं, खाना बनाते वक्त वो नमक को चेक करने के लिए झूठा कर देती हैं। ऐसा हमें कभी भी नहीं करना चाहिए।
पहले आप अन्नपूर्णा देवी को हमेशा घर के मंदिर में भोग लगाएं, उसके बाद ही आप उसे खा सकते हैं। और रसोई घर में कभी भी खाना हमें नहीं खाना चाहिए। नमक को टेस्ट करवाने के लिए आप थोड़ा सा किसी भी कन्या को खिला सकते हैं, लेकिन आपको भोजन को चखना नहीं चाहिए। अगली जो गलती निरंतर लोग कर देते हैं, भोजन बनाते समय कभी भी बालों को खुला नहीं रखना चाहिए। ऐसे में आपके ऊपर राहु केतु का बुरा प्रभाव पड़ता है। ऐसे घर में सदैव निर्धनता का वास बना रहता है। खाने में कभी भी बाल आना नहीं चाहिए, ये भी माँ अन्नपूर्णा का अपमान होता है। ऐसे घर में घोर अनर्थ होते ही चले जाते हैं, घर परिवार में कलेश बढ़ता है। अगली चीज है, कभी भी रसोई घर में हमें शीशा नहीं रखना चाहिए। घर को सुंदर रखने के लिए शीशा जरूरी है, लेकिन शीशा कभी भी हमें वास्तुशास्त्र के अनुसार रसोई घर में नहीं रखना चाहिए। ऐसा इसलिए भी नहीं करना चाहिए कि क्योंकि चूल्हा अग्निदेव का सूचक माना जाता है। यदि शीशे में अग्नि का प्रतिबिंब दिख जाता है तो ऐसे घर में अशुभ कार्य होना प्रारंभ हो जाते हैं। अगली एक बड़ी गलती है, अक्सर महिलाएं कर देती हैं, अगर थोड़ा सा गुथा हुआ आटा जो है बच जाता है तो उसे फ्रिज में रख देती हैं। ऐसा हमें कभी भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि रात में रखा हुआ गुथा हुआ आटा पिंड का रूप ले लेता है और ऐसे में घर में भूत प्रेत का वास बन जाता है। तो ये थी कुछ बड़ी गलतियां जो अक्सर महिलाएं जाने अनजाने में कर देती हैं और अपने पूरे परिवार के दुर्भाग्य का कारण बन जाती है। अब मैं आपको वो खास उपाय बताती हूँ जो कि गुरुजी ने कल की कथा में ही बताया था। बहुत ध्यान से सुनिएगा, लेकिन उससे पहले फिर से निवेदन है, वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब और पास वाला बेल आइकन प्रेस करने के साथ ही कमेंट बॉक्स में अपनी राशि भी लिख दीजिए, ताकि राशि के अनुसार कोई अलग से उपाय बनता पड़ेगा तो मैं आपको कमेंट के माध्यम से ही बता दूंगी। तो अब ध्यान से सुनिए इस खास उपाय को। दोस्तों, आपको बता दूं कि बासी रोटी पाचन तंत्र के लिए चमत्कार से कम नहीं होती है। बासी रोटी तन को तंदुरुस्त बनाती है और बासी रोटी में फाइबर की प्रचुर मात्रा पाई जाती है। खाने में फाइबर की अधिक मात्रा पाचन में सहायता करती है। बासी रोटी में पेट फूलने की समस्या, गैस की समस्या, कब्ज की समस्या से राहत मिल सकती है। इसलिए दोस्तों, बासी रोटी आपके लिए वरदान है। इसका उपाय आपको जरूर करना चाहिए। देखिए, शास्त्रों की मानी जाए तो भोजन हमेशा ताजा ही खाना चाहिए, परंतु जब तक भोजन खाने लायक है, खराब ना हो, तो उसे कभी फेंकना भी नहीं चाहिए, क्योंकि ये भोजन का अपमान होता है। दोस्तों, सनातन परंपरा में गाय, गंगा और गायत्री का बहुत ही ज्यादा धार्मिक महत्व होता है। मान्यता है कि गौ माता के शरीर पर समस्त 33 कोटि देवी देवताओं का वास होता है। गौ माता की पूजा करने वाले जातक पर हमेशा देवी देवताओं की कृपा बरसती ही रहती है। गौ सेवा न केवल इस जन्म के लिए बल्कि आपके पूर्व जन्म के दोषों को दूर करने के लिए भी रामबाण का काम करती है। हर एक सुबह जब आप घर में भोजन बनाना प्रारंभ करते हैं तो सबसे पहली रोटी आपको हमेशा गौ माता को जरूर निकाल कर खिलानी चाहिए और भोजन करने के बाद में गौ माता को इस रोटी को जरूर खिलाएं। यदि संभव हो तो काली गाय को जरूर रोटी देनी चाहिए। काली गाय ना मिलने पर सफेद गाय को भी आप खिला सकते हैं।
आपको बता दें कि गौ की सेवा करने से प्रतिदिन अगर आप ताजी रोटी बनाएं और गाय को अगर देते हैं तो ऐसे में कोशिश कीजिए कि तुरंत गाय को दे दे। अगर आप उस रोटी को रख देते हैं, वो रोटी अगले दो तीन दिन तक बासी पड़ी रहती है, उसके बाद आप एक साथ उन रोटियों को ले जाकर गौ माता को खिला देते हैं, तो ऐसे में गौ माता तो उन रोटियों को ग्रहण कर लेती हैं, लेकिन उस दोष से आप कभी भी बच नहीं सकते हैं, क्योंकि गौ माता को जो कष्ट होता है उसके बदले में आपको तैंतीस कोटि देवी देवताओं का क्रोध झेलना पड़ सकता है, जिससे आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा का वास बन जाता है और आपको किसी भी कार्य में कामयाबी कभी नहीं मिलती है। आपका दुर्भाग्य आपके साथ हो जाता है। इससे आपके घर में हमेशा दर्द बना रहता है, तकलीफें बनी रहती है, हमेशा असफलता आपको हाथ मिलती है। इसलिए कोशिश करें कि गौ माता को रोजाना ताजी रोटी ही आप खिलाएं। तो जब भी आपके घर पर आटा बन जाए, एक्स्ट्रा रोटी बन रही है, तो आप रोटी ना बनाकर एक रोटी गाय को खिलाएं। आ, पहली जो रोटी है वो गाय के लिए निकाल दें। उसके अलावा जब आपका आ, एक्स्ट्रा आटा बचता है गुथा हुआ, तो उसकी आप लोइयां तैयार कर लीजिए और हफ्ते में एक बार ग्यारह लोइयां बनाकर उसमें थोड़ा सा हल्दी और गुड़ रखकर, और अगर आप गुड़ नहीं है तो उसकी जगह पर आप घी रखकर इन ग्यारह लोइयों को काली गाय को जरूर खिलाइए और हर एक लोई को खिलाते समय आप उसके सिंग पर और उसके मस्तक पर हाथ जरूर फेरिए। ऐसा करने से आपके घर के समस्त प्रकार के रोग, दोष, कष्ट जो भी है इस जन्म के भी और उस जन्म के, यानी कि पुराने जन्म के भी कष्ट दूर होते हैं और ऐसे में आपको पुण्य की प्राप्ति तो होती ही है, साथ ही आपके पूरे परिवार में हर कोई तरक्की करता है। अगर आपके पास हल्दी नहीं है, गुड़ भी नहीं है, तो ऐसे में आप मिश्री और घी रखकर इन ग्यारह लोइयों को जरूर ही गौ माता को खिलाइए। आपके पूरे परिवार का कल्याण उसी क्षण से प्रारंभ हो जाएगा। तो मुझे उम्मीद है मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप सभी को संतुष्टि मिली होगी। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा जरूर शेयर कीजिएगा दोस्तों। आपका छोटा सा शेयर किन्हीं के कष्टों को दूर कर सकता है और ऐसे में आपको भी पुण्य की प्राप्ति होती है। वीडियो को लाइक करके तुरंत चैनल को सब्सक्राइब और पास वाला बेल आइकन तुरंत प्रेस कर दीजिए। मिलती हूँ एक नई जानकारी के साथ, आपकी नई समस्या के नए समाधान के साथ। जय श्री राम।